अस्सलाम वालेकुम welcome to my channel taste with Ruqqia. कैसे आप सब? मैं बिल्कुल ठीक हूँ और उम्मीद करती हूँ आप सब भी ठीक होंगे और खैरियत से होंगे। सबसे पहले नए देखने वाले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मैंने ले लिया सबसे पहले 100 ग्राम ऑफ सॉल्टेड बटर, अनसॉल्टेड भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने ले लिया 100 ग्राम ऑफ चॉकलेट, जिसे मैंने डबल बॉयलर के जो प्रोसेस है उससे मैंने इसे मेल्ट कर लिया। फिर मैंने ले लिया half cup of sugar, sugar आप ज़्यादा कम कर सकते हैं, और one fourth cup of cocoa powder, one teaspoon of vanilla essence. इन सब चीज़ों को मैं मिक्स कर लूँगी। और उसके बाद मैंने थ्री एग्स ले लिए जो कि रूम टेम्परेचर पे हैं, और उसे मैंने जो है पहले टू एग्स ऐड किए और उसे अच्छी तरह से मिक्स किया। और उसके बाद फिर मैंने थर्ड वन जो थर्ड एग भी है वो भी ऐड कर दिया है और फिर मैंने उसे अच्छी तरह से मिक्स कर लिया। मिक्स करने के बाद मैं जो हूँ बस इसे देखिए अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। और इसके बाद जब ये मिक्स हो जाएगा तो मैं स्पैचुला को रिमूव कर दूँगी और मैं विस्क ले लूँगी। विस्क के बाद साथ जो है मैं उसे मिक्स करूँगी। मैंने ले लिया वन कप ऑफ़ फ्लावर और साथ ही ले लिया हम तकरीबन half teaspoon of baking powder और उसे मैंने बस अच्छी तरह से देखिए छान लिया है। छानने के बाद जो है मैं इसे मिक्स करूँगी। और मिक्स करने के साथ साथ ये हुआ था कि ये बहुत ज़्यादा थिक हो गया था, तो इसमें कोई परेशानी की बात नहीं है। मैंने इसमें तकरीबन one fourth cup of warm milk ले लिया था, तो बस वो ऐड कर दिया था और फिर मैंने उसे मिक्स कर लिया था। मिक्स कर लिया था अच्छी तरह से। जैसे ही मिक्स हो जाएगा जो है, ओवर मिक्सिंग आपने नहीं करनी, बस ये मिक्स हो जाएगा। तो मैंने ले लिया है बेकिंग मोल्ड और मेरे पास डिश थी, आपके पास राउंड पैन है, स्क्वायर में है, तो उसमें आप बना सकते हैं, इसमें ऐसी कोई बात नहीं है। तो बस मैंने वो ले लिया है और मैंने इसे तकरीबन टाइम दे दिया, तकरीबन थर्टी फाइव मिनट्स वन नाइन्टी जो है डिग्री पर। और आप जो है इसको जो है हीट चूल्हे पे भी बना सकते हैं, वो भी आपको मैंने बताया हुआ है। तकरीबन वैसे ही तरीके से आपने उसे बना लेना है। बस ये जैसी मैं इसे बेक होने के लिए रख दूँगी और बेक होने के बाद साथ ही मैं इसका जो चॉकलेट सॉस है वो तैयार कर लूँगी। इसके बाद चॉकलेट सॉस मैंने कैसे तैयार की है वो भी मैं आपको बताती हूँ। उसके लिए मैंने तकरीबन ले लिया था एक जो है पैन ले लिया था, ये देखिए ये बस मैंने रख लिया और बस इसके रखने के बाद ही मैंने ले लिया था एक पैन। पैन में मैंने डाल दिया था one cup of milk, two teaspoon of cocoa powder और वन फोर्थ कप ऑफ शुगर। बस इसे मैं अच्छी तरह से विस्क से मिक्स कर लूँगी और बस ये रेडी हो जाएगा। इसे ठंडा होने के लिए रख दूँगी। केक इतने में रेडी हो जाएगा। और केक जो है brounie cake जो है ऊपर से थोड़ा सा लेवल नहीं था, उसे मैंने लेवल किया है। ये आपको कट करके नहीं दिखा सकी क्योंकि ख़ास जो है मैंने अपने भाई की वेडिंग एनिवर्सरी के लिए बनाया था, तो इसे मुझे लेके जाना था, फिर इसलिए कट नहीं कर सकी। तो बहुत अच्छा बना था, बहुत टेस्टी था। आप भी बनाइए और मुझे फ़ीडबैक ज़रूर दीजिए क्योंकि आपके फ़ीडबैक का इंतज़ार रहता है। तो बस फ़ीडबैक आता है तो ही आता है मज़ा वीडियोस बनाने का। तो ये देखिए जी कितना अच्छा बना था। और ये देखिए सॉस मैं ऊपर लगा रही हूँ और ये बहुत अच्छी बनी थी सॉस भी और brounie cake भी। आप भी ट्राई कीजिए और फीडबैक मुझे ज़रूर।